नमस्ते डियर आज एससी स्टेनो ग्रेट सी सिरीज का डिक्टेशन नमबर इगारमा है इसमें 1200 सब्द होंगे जो 110 सब्द परती मिनट की गती से होगी तो चलिए आज का डिक्टेशन शुरू करते हैं स्टार्ट अध्यच्य महोदय सबसे पहले मैं अपने माननीय कारेकारी पार्षत महोदय का जिन्होंने बजट भासन दिया है और अपनी नीतियों की घोसना की है उसके बारे में उनको हिर्दै से बधाई देना चाहती हूँ मैं यह नहीं कहती की कोई क्रांती कारी परिवर्तन लाना चाहता है यह बजट लेकिन मैं यह भी देखती हूँ की यह बजट जो है धीरे धीरे गती से समाजबाद की ओर बढ़ता जा रहा अपनी नीती से यह भूत काल और वर्तमान दोनों को एक कड़ी में मिला कर हमें उजवल भविस्च की ओर ले जाता है ऐसा मुझे कहना है इस भासन को पढ़ने से की इसमें हमारा कोई भी वर्ग समाज का ऐसा नहीं है जिसे अच्छूता छोड़ा गया हो क्योंकि भारत वर्ष एक क्रिशी परधान देश है और मैं यह समझती हूँ कि इस बजट के दोरान यह पूरी तरह से कोशिस की गई है कि ग्रामिन अर्थ विवस्था को जिसे हम अर्थ विवस्था की रीड भी कह सकते हैं उस धांचे में उस रीड की हड़ी को और भी ससक्ट बनाने का पूरी तरह से प्रियत्न किया गया है हमारे ग्रामिन भायों के लिए जो कोशिस की गई है इस बजट के अंतरगत वह है उनको सिचाई के लिए कुएं गाओं में उनके लिए पक्की सड़के जिससे उनके खेत और घर दिली के साथ जोडने की कोशिस की गई है जितनी भी उसमें ववस्था की गई है उससे ग्रामिन भायों को बड़ी भारी सहायता मिलेगी उसके अतरिक ग्रामों उद्दोग के द्वारा जो रोजगारी का प्रवंध किया गया है उससे भी ग्रामिन अर्थ ववस्था को एक बहुत बड़ी सहायता मिलेगी मैं इनका ध्यान इस और दिलाना चाहती हूँ कि जहां तक सिच्छा का संबंध है इस बजट में कोई विशेश प्राभधान नहीं किया गया है मैं यह नहीं कहती कि सिच्छा के दोरान जादा स्कूल न खोले जाएं पर हमारी यह नीती होनी चाहिए कि भले ही स्कूल थोड़े खोले जाएं पर सबसे बड़ी आवसकता इस बात की है कि सिच्छा की नीती में परिवर्तन की जादा आवसकता है क्योंकि हम प्रजातंत में रहते हैं प्रजाजतंत्र को अगर हमें सफल बनाना है तो सबसे पहले हमें ऐसे नागरिक चाहिए जिन्हें अपने अधिकारों और अपने कर्तब्यों का भली भाती ज्यान हो सिच्छा की वर्तमान नीती से हम अपने अधिकारों के प्रती जैदा सजग होंगे और कर्तब्यों के प्रती बिल्कुल सजग नहीं होंगे स्रीमान मैं आपको बताऊंगा कि खेती में सुधार के बारे में कुछ लोगों का क्या विचार है हमने विभिन द्रिष्टी कोनों से अलग-अलग विचार किया है विशेश रूप से सबसे उंची सीमा बांधने तथा सहकार के प्रस्ण पर किन्तु हम अनभौ करने लग गए हैं कि दोनों का आपस में गहरा संबंध है अगर हमारे देश में बड़े बड़े खार्म होते तो यह कल्पना की जा सकती है भले ही आप इससे सहमत न हो कि उनका कार संचालन दच्छता से होता और उत्पादन भी बहुत बड़ सकता और साथ ही साथ आधुनिक तोर तरीकों का विस्तार हो सकता भारत की मुल समस्या यह है कि जहां जोद की भूमी छोटी है और टुकडों में बटी है साधारन तोर पर मैं कहूं कि यह एक दो यह तीन एकड है इतनी छोटी जोद की भूमियों से हमारे किसान केवल अपना काम भर चला सकते हैं लेकिन आधुनिक तोर तरीकों को अपनाने में बहुत कम परगती करेंगे अब सबसे उची सीमा बांध देने से ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक जो बड़े फार्म है उनमें काट शाट हो जो की परयोजन भी है अगर आप चाहते हैं की परगती हो और आधुनिक तोर तरीकों का परचलन हो तब तो ये जो अंगिनत छोटे छोटे फार्म है इनको सहकारी धंग से चलाना है जिससे की वे आधुनिक उपायों का लाब उठा सके सहकारी धंग से कार्ज करने से मेरा मतलब है बिविध परकार से सहयोग देना हम सोचते हैं की पहला कदम सहकार होना चाहिए और रिन के अलावा अन्य कई परकार से भी सहायता की जा सकती है जैसे वस्तूओं को खरिदना और बेचना बीज खाद तथा इसी परकार की वस्तूओं को दिलाना दूसरा कदम है धीरे धीरे बीच वाले आदमी को हटा देना फिर दूसरी इस्थिती आती है जिसको मिल जुलकर खेती करना कहते है यदि पी उसमें भूमी पर अधिकार बना रहता है इस परकार का हमारा दृष्टी कोन है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके नहीं तो उत्पादन गीर जाने का भय है यह एक जटिल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है सहकार से मेरा मतलब एक गाउं के सहकार से है और जायदा से जायदा दो तीन गाउं का सहकार भी हो सकता है यदी वे निकट से सम्बंधित है लेकिन हमारी सरकार इनकी भरपूर सहायता करेगी उपाधच महोदय वर्तमान बित अधनियम सदन के सामने प्रस्तूत है इस बील पर मुझे बोलने के लिए आपने समय दिया इसके लिए मैं आपका आभारी हूं इस बील का एक विशेश महत्व इसलिए भी है कि यह संकट काल में पेश हुआ है चीन ने हमारे देश पर हमला किया देश पर संकट आया राष्ट को चुनावती मिली और इस चुनावती को हम सबने स्विकार किया जिसके लिए पैसे की आवसकता हुई इसको बित मंत्री ने बड़ी कुसलता से देश के अंदर और देश के बाहर से जुटाया इस बील का महत तो इसलिए भी है की हमारी पंच वर्षिये योजना के मध में ही यह बील आया है देश में बड़ी बड़ी योजनाएं अभी अधूरी हैं जिनका पूरा होना देश के लिए बड़ा आवसक है इसके लिए भी बहुत बड़ी धनरासी चाहिए देश पर संकट आया और देश जागा कोने कोने से लोगों ने पैसा और सोना दिया और अपने लड़के तक फोज में दिये इस देश में किसानों और गरीवों का जो बर्ग है उसने भी दिल खोल कर इसमें सहयोग दिया उसके बाद जो उन पर अधिक बोज करके रूप में पढ़ रहा है या अनिवार बचत योजना के रूप में पढ़ रहा है उसको भी वह खुसी-खुसी सहन करने को तयार है परन्तु वे सरकार से भी कुछ चाहते हैं वे चाहते हैं कि उनकी जो गाड़ी कमाई का पैसा है खून पसीने का जो पैसा है वह वैर्थ के कार्यों में न जाए और उसका सदुपयोग हो इसके अतरिक उनकी कुछ अपनी दिकते और परिसानिया हैं जिनकी और सरकार का ध्यान चाहिए इस अपातकाल के समय में तो उनको इन आय दीन की कठिनाईयों से राहत मिलनी चाहिए रिन लेने में और अन्यकारियों में जो अडचने पड़ती हैं वे दूर की जाएं किसान भारत की रीड हैं अगर इनको सुविधाएं दी जाएंगी तो देश आगे बढ़ेगा आज जहां देश के साधारन लोगों ने इस सरकार का हात बटाया वहां एक वर्ग नेन जो की धनी वर्ग कहलाता है अपने साधनों के अनुसार सरकार के सुरच्छा कारियों में सहायता नहीं की मैं यह नहीं कहता कि उन्होंने बिल्कुल सहायता नहीं की लेकिन अपनी स्थिती के अनुसार सहायता नहीं की जहां तक योजनाओं का संबंध है इस देश को समरीद साली बनाने के लिए योजनाओं पर काफी काम हो रहा है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें